दोस्तों नवश्कार मैं हूँ डाक्टर प्रहलाद प्रषाद जनर्केशियन जदी आप रोजाना दाल चीनी या दाल चीनी का चूर्ण का सेवन करते हैं ताप पर क्या परवाव पड़ेगा आज मैं आप लोगों को बता मुँगा आप लोग वीडियो एंड तक बने रहें दोस्तों लास्ट में कुछ ऐसे आपको मैं हेल्थ टिप्स दूंगा जो आप लोगों के लिए बहुत ही फायदमन्द होगा अपलों आप लोगों वीडियो लास्ट देखना और नहीं जिवर स दूस्ते दाल्चीनी या दालचीनी के पाउडर का इस्तिमाल करते हैं तो आप पर क्या हों पड़ेगा जा फिर गलास दूद में एक चमष दाल शुन्दी है आप खाली कुछ दूद्स हुए पीते हो तों आपके अन्दर गजब की ताकत और गजब की इम्मेंटी कि श्री ताकति व्रद्धी करता है और आपके प्रजनन समन्दी कोई शिकायत है प्रजनन समन्दी कोई तरह की दोस्यायत तो इसको दूर करने में सक्षम है दोस्तों इसको आता है डालचिनी आप जानते हो सद्धियों से मसाला का काम लोग करते आये हैं ठीक है तो इसको नित दिन सेवन करने से यह कोई शिकाओं को न घटने देता है शरीर में न पोई शिकाओं को बढ़ने देता है अधा इस तरह से आपके अंदर कैंसर पर अपने में बहुत ही शहायता करता है इसको नियमित स्वन करने से सुगर कंट्रोल रहता है इनको सुगर को मरीजिश का नियमित स्वन करने तो उनका अंदर ताकप लियाएगी सुगर साही कमजूरी दूर रहती है और यह सुगर कंट्रोल करता है यह दिल के बीमारी होने से रोकता कोलिस्टोर बढ़ना टाइग लिस्टाइड बढ़ना यह तमाम दिकते हैं नसों में खुन के ठक्के जमना सीने में दर्द होना हाट में दर्द होना यह सब के लिए राम मढदवा है डेली आप गाय के दूद में चमच प्योर गालचिनी पर डाल करके आप सेवन करें एक एक दरी आसी है बलगन है धम थे भिए बड़ संबनी रोग है धबर काल है इसका नियमित सेवना करने से इक कपी लभ पहुं जाता है यह आवक रोशनी को तेज करता है तुछ रूत में भी आपकी फायदा है आपके चमड़े में चेरे पर शायनिंग गुलोब बढ़ जाता है आपका चेरा को सकता है आप उमर से कम लगते हो इसका नियमित पुसर्थ सेवन करें यह उम्ग को रोकसी देता है जदि आप इसका नियमित सेवन करते हो तो जदि आप 50 के भी होता आप 30 का लगे इसके टाकत है इसके इतनी गु में भी आता है तो तमाम इसका अनले भी फायदे लगे मैंने मुश्क्री जो फायदे आप लोग बता दिये तो मैं आपको उन्रोद करूंगा जरूए आप लोग डालचेनी का सुबह सुबह दूद के साथ पाउडर मिलागा रेक्चन मस्च सेवन करें तो आपके अंदर गज